नमस्कार किसान भाइयों, TAC Agri Solutions में आपका स्वागत है। हम आज आलू खेती से संबंधित कुछ जानकारी इस वीडियो के माध्यम से साझा कर रहे हैं। तो जो भी हमारे आलू वाले किसान भाई हैं, हमारे वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। किसान भाइयों, आलू बीज बुआई करते समय कुछ बातों का ध्यान रखें जिससे आपको अच्छा उत्पादन मिल सकता है। किसान भाई, सबसे पहले जिस भी बीज का चुनाव करें वह रोग मुक्त होना चाहिए और बीज बुआई करते समय आलू का जो बीज हो उसका भार लगभग 40 से 50 ग्राम का होना चाहिए और उसमें जो आँखें हों कम से कम दो आँख वाला बीज होना चाहिए, वो अंकुरित हो, जिससे बुआई करने के बाद जम जाए, यानी जितने कंद की आप बुआई करें कम से कम उतना पौधा तो निकल ही आए। दूसरी बात, बीज बुआई से पहले बीज का शोधन आप अवश्य कर लें, जैसे आप मोनसरीन से इसका शोधन कर सकते हैं। आप 20 से 25 एम एल दवा को प्रति 15 लीटर पानी में घोल बनाकर आप पूरे कंद के ऊपर छिड़काव कर दीजिए, अथवा आप पल्सर नामक फफूंदनाशक दवा आती है, इससे भी छिड़काव कर सकते हैं। अगर इसके साल्ट नेम टेक्निकल की बात करते हैं तो इसमें जो दवा थियोफ्लूजामाइड 24% एससी में आती है, अगर इसकी मात्रा की बात करते हैं तो ढाई एम एल दवा को प्रति 10 किलोग्राम कंद की दर से शोधित करना चाहिए। अथवा किसान भाई, आप कार्बेक्सिन सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत प्लस थीरम सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत डब्ल्यू एस में दवा आती है, इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। या ढाई से तीन ग्राम दवा को प्रति किलोग्राम कंद की दर से शोधन कर सकते हैं। इन दवाओं में से यदि किसी भी दवा से शोधन कर लेते हैं तो ब्लैक स्कर्फ, चेचक, स्कैब रोग अथवा अन्य बहुत सारी बीमारियों को आने की संभावनाएं एक एकड़ आलू बुआई करने के लिए 10 से 12 कुंटल बीज की आवश्यकता होती है।
कम हो जाती हैं।
बीज बुआई के समय किसान भाइयों, लाइन से लाइन की दूरी आप 45 से 60 सेंटीमीटर की दूरी पर कर सकते हैं अथवा पौधे से पौधे की दूरी अर्थात कंद से कंद की दूरी 20 से 25 सेंटीमीटर की दूरी पर बुआई कर सकते हैं। किसान भाई, आलू की बुआई आप आलू बोने वाली मशीन के द्वारा भी कर सकते हैं।
आलू
आलू का अच्छा उत्पादन लेने के लिए खाद का संतुलित मात्रा में प्रयोग करना अति आवश्यक है। किसान भाइयों, यदि खाद का संतुलित मात्रा में प्रयोग नहीं करते हैं तो ऐसी स्थिति में आपके आलू का उत्पादन भी घट जाता है। किसान भाइयों, प्रति एकड़ 50 से 60 किलोग्राम नाइट्रोजन, 32 किलोग्राम फास्फोरस और 40 किलोग्राम पोटास प्रति एकड़ के अनुसार प्रयोग करें। नत्र आपको आलू की फसल में यूरिया 2 से 3 बराबर भागों में बांट के प्रयोग करना है, जैसे पहला 25 दिन, दूसरा 45 दिन अथवा तीसरी बार आप प्रयोग करते हैं तो 60 दिन पर प्रयोग की जाएगी। किसान भाइयों, यदि आप डीएपी खाद का प्रयोग करते हैं तो ऐसी स्थिति में प्रति एकड़ आपको 65 से 70 किलोग्राम डीएपी का प्रयोग करना है। तब आप यूरिया का प्रयोग 105 से 110 किलोग्राम करेंगे और पोटास यदि आप एमओपी के रूप में देते हैं तो ऐसी स्थिति में 68 किलोग्राम प्रति एकड़ के अनुसार प्रयोग करेंगे। आलू बीज बुआई के बाद खरपतवार नियंत्रण के लिए आप पेंडीमथलिन तीस प्रतिशत ईसी में दवा आएगी। आप बारह सौ एम प्रति एकड़ दो सौ लीटर पानी में घोल बना के छिड़काव कर सकते हैं। किसान भाइयों, इस दवा का छिड़काव आप बीज बुआई के बहत्तर घंटों के अंदर छिड़काव कर सकते हैं। आलू की पहली सिंचाई बीज जम जाने के बाद ही करें। किसान भाइयों, खेती से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। जो भी किसान भाई आज हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार किसान भाइयों।